वड़क्कम जी, आज बहुत टेस्टी सा हेल्दी सा Musrum बनाती। इसके लिए एक बटर लगती क्यूब जी, बड़ा बटन नहीं जी। उसके साथ ही लहसुन डालती, लहसुन को अच्छे से भून लेती। उसके बाद इसमें डालती एक बड़ा कटा हुआ प्याज। प्याज को भी अच्छे से पका लेती। प्याज को जी आपको नहीं जी। प्याज जब पक जाती तब इसमें कैप्सिकम डालती। कैप्सिकम बाद में डालती तो ये खाने में मस्त लगती, क्रंची लगती। इसके बाद इसमें डालती एक कटा हुआ या तो पिसा हुआ टमाटर, कटा हो या पिसा हो लेकिन ज़रूर डालती। उसके बाद इसमें डालती नमक। नमक डालने से खाना जो है बहुत जल्दी बनती। फिर नमक डालने के बाद इसको अच्छे से फ्राई करती। अच्छे से जब फ्राई हो जाती तब इसमें डालती Musrum, फ्रेश धुला हुआ और ऐसे छोटा-छोटा करके कटा हुआ, और इसको डाल के अच्छे से इसको पकाती। या जब पक जाती तब इसको थोड़ा सा ढक देती, भून लेती, फिर ढक लेती। फिर एक बार चेक कर लेती दस मिनट बाद, तो इसमें से जो पानी है वो छूट जाती, यानी कि जो Musrum है वो उसका घमंड तोड़ देती। अब घमंड तोड़ देती तो थोड़ा सा देख के तुम भी इसको ढक देती ताकि ये फिर से पानी जो है वो मर जाती। ये Musrum जो है वो पक जाती और जो ग्रेवी है वो सूख जाती, तो ये अच्छे से बन जाती। अब इसमें डालती पीपर ताकि थोड़ा सा तीखा तीखा सा टेस्ट आए, और कुछ मसाला नहीं डालती, ये सादा ही खाने में बहुत टेस्टी लगती। इसे रोटी के साथ खाती या चावल के साथ खाती। अच्छे से प्लेट में परोसती और नीचे में जो लाल बटन है उसे प्रेस करके जाती, एक लाइक भी कर देती।